नमस्कार सुप्रभात दोस्तों, मेरा नाम है अखिलेश और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल blackbeast में। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं उत्तराखंड के प्यारे भोटिया कुत्ते, जिसे पहाड़ी डॉग के नाम से भी जाना जाता है और इन डॉग्स का ओरिजिन है प्रॉपर उत्तराखंड से। ये उत्तराखंड के उच्च हिमालयी क्षेत्रों में पाए जाने वाले डॉग हैं BhotiaDog, जो कि हमें देखने को मिले हैं Dehradun Dog Show में।
और इसका नाम क्या भाई?
और पूरे डॉग शो में आकर्षण का मुख्य बिंदु रहा है ये BhotiaDog. इसने काफ़ी पब्लिक का ध्यान अपनी ओर अट्रैक्ट किया है और करता भी क्यों ना, आखिर BhotiaDog हर डॉग से बिल्कुल अलग एक डिफरेंट डॉग ब्रीड हमारे इंडिया की लोकल डॉग ब्रीड है, जो बहुत ही दिखने में शांत और शानदार होते हैं और गार्डिंग के लिए बहुत ही परफेक्ट माने जाते हैं। कहा जाता है कि ये सिंगल दो डॉग मिलकर आराम से एक तेंदुए तक का शिकार कर सकते हैं, जब कोई तेंदुआ इनकी टेरिटरी में एंट्री करता है तो। लुक वाइज बहुत ही शांत दिखते हैं ये भोटिया कुत्ते और घर में फैमिली के लिए, बच्चों के लिए बहुत ही शांत माने जाते हैं BhotiaDog. लेकिन इसके विपरीत अगर कोई बाहर का अननोन पर्सन स्ट्रेंजर घर में एंट्री करता है तो ये उसे बिल्कुल भी परमिशन नहीं देते हैं घर में एंट्री करने की और अटैक भी कर सकते हैं। और रात के टाइम या ऑनर की अनुपस्थिति में बहुत ही आक्रामक हो जाता है ये शांत दिखने वाला BhotiaDog. और ये इतने निडर होते हैं कि तेंदुए से लड़ने में भी पीछे नहीं हटते। जंगलों में चरवाहे लोग इन्हें पालते हैं, अपनी शेफर्ड को, अपनी सीप को, अपनी मवेशियों को जंगली जानवरों से जैसे तेंदुए, भालू और जंगली सुअर से प्रोटेक्ट करने के लिए, और उसका काम ये बखूबी निभाते हैं। और ये सारी चीज़ें इनके डीएनए, इनके जीन्स में शामिल है बाय बर्थ। और इनकी लोकप्रियता का मुख्य कारण है इनका शानदार लुक, इनका शांत स्वभाव, ऑनर के लिए इनकी वफादारी और इनका निडर होना। जी हाँ, इसकी वजह से काफ़ी पॉपुलर है ये BhotiaDog. और इतना केवल उत्तराखंड में ही नहीं, बाहर से भी काफ़ी डिमांड आती है BhotiaDog की और बाहर से भी काफ़ी लोगों में क्रेज़ देखने को मिला है बीते कुछ सालों से BhotiaDog के लिए। और हमें भी इस डॉग को, इस ब्रीड को प्रमोट करना चाहिए ताकि indian dog breed को प्रमोट मिले और लोग इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान पाए।
इस BhotiaDog का लुक आप देख सकते हो सामने से, काफ़ी हैवी हेड साइज है, हैवी फेस है, काफ़ी पॉज का साइज आप इनका देख सकते हो। इनकी वॉकिंग, ये बिल्कुल मदमस्त होकर चलते हैं, इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आसपास कौन है। और जब भी इन्हें लगता है, जब भी ये सेंस करते हैं कोई डेंजर, तो ये अचानक से ही आक्रामक हो जाते हैं। अदरवाइज़ ये बहुत ही शांत स्वभाव के डॉग होते हैं। और ये है ओल्ड ब्लड लाइन के BhotiaDog. आप देख सकते हो इनकी हाइट, इनका मजल, इनका बोन साइज, कितने हैवी होते हैं ये डॉग। और काफ़ी डीप साउंड इनका होता है और बिल्कुल ही शांत ये होते हैं दिन में, और रात में बहुत ज़्यादा आक्रामक हो जाते हैं। पहले इस टाइप की क्वालिटी देखने को मिलती थी पूरे उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में, लेकिन अब ऐसी क्वालिटी मिलना बहुत ही रेयर है। इस टाइप के डॉग को मिल पाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और आप देख सकते हो ये है वीडियो में BhotiaDog और ये दूसरे हैं गद्दी कुत्ते। बेसिकली ये दोनों एक ही हिमालयन शेफर्ड डॉग होते हैं, हिमालयन मस्टिफ के नाम से जाना जाता है। बस जो उत्तराखंड में पाए जाते हैं उन्हें लोग BhotiaDog के नाम से जानते हैं। और हिमाचल की गद्दी ट्राइब के कारण ये जो दूसरा डॉग है ये हिमाचल से आया है, तो इसे ये गद्दी नाम इसका यहाँ पर बताया गया है। आप देख सकते हो फ्रंट से कितने प्यारे होते हैं डॉग। और ये है हमारे BhotiaDog, काफ़ी हैवी साइज सेकंड गद्दी। ये है HimalayanMastiffDog, कितने शानदार इनका लुक, कितना अच्छे होते हैं ये डॉग, ये आप देख सकते हो। लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि इतना शानदार और विशेषताओं से भरपूर होने के बाद भी इस indian dog breed को भोटिया और गद्दी कुत्ते को रिंग में एंट्री तक नहीं दी गई। अतः आयोजकों से और गवर्नमेंट से निवेदन है कि कृपा करके indian dog breed को भी महत्व दें और इन्हें भी प्रमोट कीजिए, क्योंकि डॉग शो एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म होता है किसी भी डॉग को प्रमोट करने की। तो हमें चाहिए कि हमें indian dog breed को भी यहाँ पर प्रमोशन मिलना चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। So thank you so much for watching this video and be kind to all animals. Thank you so much.